दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं अब अपने चाती में कुछ रोग हैं जैसे दमा हैं अस्थमा हैं ब्रंकिल अस्थमा इस बहुत अच्छी दवाएं डाल चीनी पर शहद भाओ एक चमश डाल चीनि एक चमश चैथ मिला के चातो प्रीचे से गरम पाने और एक अच्छी दवा है गाय मूत्र पीलो देशी गाय का ताजा मूत्र आधा का तो दमास्तमा सब चीखेँ गले की कुछ बीमारी है जैसे कि में खराश है गले में सूजन है गले में दर्द है एक खराब बीमारी है गले में टॉंसिलाइटिस इसकी बहुत अच्छी दवाए है हल्दी हल्दी पाउडर है आदा चम्मच पूल के अंदर डालों और थोड़ी देर मुह बंद करके बैठो तो ये हल्दी नीचे आईगी गले में लार के साथ है और ये हल्दी आपको ठीक करेगी सूजन ठीक करेगी खराश ठीक करेगी और टॉंसिलाइटिस की बीमारी तो एक दो खुराक में ही ठीक हो जाती है ऐसी गले से संबंदित एक बीमारी है थाइराइडिजम हाइपर था गरम पानी में पीओ, महीने डेड़ महीने पीलो थाइराइड बिल्कुल ठीक हो, एलोपैथी में जिस थाइराइड को ठीक करने की दवा ही नहीं है, वो धनिय पत्ते से अच्छी ठीक हो जाती है, ऐसी अच्छी अच्छी चीज़े भगवान ने दे रखती है, धनिया पत्ता पीस लो और एक चम्मच उसकी चट्नी, आदा गिलास गरम पानी में मिलाओ, पीओ, सुबह खाली पीओ, कुछ और दवाएं बताता हूँ, मानलो हमें सर्दी खासी बहुत होती है, जुकाम अक्सर होता रहता है, तो सर्दी खासी जुकाम में बहुत अच्छी दवाए है, ह और शहोते शहरद मिलाखे चाटू, सर्दी खासी में, और एक दवा है, पान है ना पान, पान का रस निकालो, अद्रख का रस निकालो, दोनों को बाफर मातरा में मिलाखे हलका गरम करो, और फिर धोड़ा शहरद मिला के खाओ, तो यह भी सर्दी खासी चीख करता है, और बहुत ज़्यादा खासी होना बहुत खास्ते खास्ते चेहरा लाल हो जाता हो तो आप अद्रक को ढून लो आग पर भून लो और उसमें थोड़ा हल्दी मिला लो हल्दी लगा दो उस पर हल्दी चिपक जाएगी मूने हुए अद्रक पे हल्दी डालो वे चिपक गई अब व कर देखा इतनी बढ़िया दवाएं हमारे पास हैं और एक अच्छी दवा अनार का रस गरम करके पीए बहुत जन्दी खासी चुछ दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना न बुले